So hey guys welcome to my channel. So guys guys आज का हमारा CSS tutorial से रिलेटेड थर्टी नाइन्थ वीडियो है और आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम बैकग्राउंड साइज़ के बारे में। अब बैकग्राउंड साइज़ क्या होता है, मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि आप बैकग्राउंड में अगर इमेज को सेट करना चाहते हैं, प्रॉपर सेट करना चाहते हैं, तो हमारे पास उसके लिए प्रॉपर्टीज़ हैं। वो प्रॉपर्टी क्या है, बैकग्राउंड साइज़ है। अब बैकग्राउंड साइज़ को सीखने से पहले आपको ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो का पता होना चाहिए कि बैकग्राउंड में इमेज कैसे लगाई जाती है, बैकग्राउंड में इमेज अगर रिपीट हो रही है तो रिपीट को ओवरकम कैसे किया जाता है, और बैकग्राउंड में इमेज की पोजीशन को कैसे चेंज किया जाता है, और उसकी अटैचमेंट को हम कैसे चेंज कर सकते हैं स्क्रॉलिंग पे या फिक्स करके। ठीक है, वो सभी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सबसे पहले उन वीडियो को वॉच कीजिए, तभी आपको ये वीडियो समझ आएगी। ये हमारी बैकग्राउंड सीरीज़ की लास्ट वीडियो है, लास्ट प्रॉपर्टी है। ठीक है, इसकी हमारे पास कुछ वैल्यूज़ होती हैं। बैकग्राउंड साइज़, बैकग्राउंड साइज़ आप परसेंटेज में भी दे सकते हैं। ठीक है, सेकंड हमारे पास इसकी दो वैल्यूज़ होती हैं। सबसे पहले वैल्यू क्या है, वो है हमारी Cover, और थर्ड वैल्यू है हमारी कंटेन। ठीक है, ये तीन वैल्यू हैं। अब ये कैसे अप्लाई करनी है, चलते हैं हम एडिटर में और करते हैं प्रैक्टिकल। तो एडिटर में जाने से पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको मैं कट कर रहा हूँ, थोड़ा सा अभी फ़िलहाल यहाँ से कट कर रहा हूँ। ठीक है, ज़रूरत पड़ेगी मैं दोबारा से ले आऊँगा। अभी मैंने क्या किया, यहाँ से टेक्स्ट को कट कर दिया है और यहाँ पर आपको सिर्फ बैकग्राउंड में अपनी इमेज के सिवा कुछ शो नहीं होगा। इमेज अभी शो नहीं हो रही है। इमेज शो करने के लिए आपको हाइट देनी होगी। हाइट मैं दे रहा हूँ सिक्स फिफ्टी पिक्सल। ठीक है, तो मेरी इमेज यहाँ पर आपको शो हो रही है। ठीक है, इमेज की जो पोजीशन है वो मैं यहाँ सेंटर की बजाय लेफ़्ट में कर रहा हूँ, जो कि दैट्स it. अब आपको देखिए इमेज के टॉप पर स्पेस मिल रहा है, इस स्पेस को भी मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ। तो क्या करना होगा, बॉडी में आएंगे, अपने यूनिवर्सल सेलेक्टर के रूप में यहाँ पर हम काम कर लेते हैं। फ़िलहाल ज़ीरो पिक्सल मार्जिन और पैडिंग भी ज़ीरो पिक्सल। ठीक है, पैडिंग का डबल डी आएगा। सेव कीजिए तो स्पेस वहाँ से कम हो चुका है। ठीक है, अब हम अप्लाई करने वाले हैं अपनी प्रॉपर्टीज़ जो कि है बैकग्राउंड साइज़। तो हम देते हैं यहाँ पर बैकग्राउंड साइज़। तो बैकग्राउंड साइज़ हम कह रहे हैं परसेंटेज में देना है, तो मैं देता हूँ हंड्रेड परसेंट मेरी विड्थ है, तो हंड्रेड हंड्रेड मेरा एडजस्ट हो जाए। और देखिए इस टाइप से हंड्रेड हंड्रेड ये बैकग्राउंड में एडजस्ट हो चुका है। बट इससे देखो क्या इफेक्ट पड़ा है, इससे क्या होगा, इमेज तो स्ट्रेच हो जाएगी। ठीक है, स्ट्रेचिंग इमेज हो गई है। स्ट्रेचिंग इमेज के साथ साथ ये इमेज थोड़ी पिक्सलेट भी होना शुरू हो चुकी है। ठीक है, तो इस चीज़ से बचने के लिए जब हम परसेंटेज में देते हैं, दे सकते हैं, देंगे तब जब इमेज हमारी हाई क्वालिटी की हो, बट हमारी इसको हंड्रेड परसेंट देने से क्या होता है, इमेज के जो पिक्सल होते हैं वो फटने शुरू हो जाते हैं। तो इसी चीज़ से बचने के लिए हमारे पास जो दो प्रॉपर वैल्यूज़ बनी हुई हैं वो है हमारे पास Cover और कंटेन। सबसे पहले हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे कंटेन, ठीक है। अगर आप कंटेन देंगे तो कंटेन से क्या होगा, ये हमारे बैकग्राउंड में यहाँ पर इस टाइप से एडजस्ट हो जाएगी जितनी इसको एडजस्ट होनी है, यानी कि इसका जो पिक्सलेट भी ना हो, ये इमेज जो है पिक्सलेट भी ना हो और प्रॉपर इस एक्यूरेट रहे, तो वो हम देंगे कंटेन। अगर देंगे हम तो वो ऑटोमेटिक बिल्कुल हाई क्वालिटी में ही रहेगी और एडजस्ट हो जाएगी, ठीक है। अगर आप कंटेन की जगह यहाँ पर अपनी प्रॉपर्टी Cover लगा देंगे तो इस टाइप से Cover में भी क्या होगा, इमेज आपकी एडजस्ट हो जाएगी फुल स्क्रीन पर। पर उससे क्या फ़र्क पड़ रहा है, उससे फ़र्क ये पड़ रहा है कि वो स्क्रीन पर एडजस्ट तो हो चुकी है, बट जो इमेज है वो पूरी नहीं आई, बट कि वो क्या हो गई, बिल्कुल कट चुकी है। नीचे से हाफ आपको देखो जो मटकी हैं वो हाफ दिख रही हैं, नीचे बांसुरी आई ही नहीं है। उसके लिए हमें हाइट इंक्रीज़ करनी पड़ेगी। हाइट इंक्रीज़ करेंगे तो ये हमारा सही से काम नहीं चलेगा, ठीक है। जब हाइट भी इंक्रीज़ कर ली तब भी इमेज जो है मेरी वो तब भी कट रही है, ठीक है। तो ये हम Cover को बहुत कम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे अपना background size contain, जो कि पिक्सलेट भी नहीं होता और ऑटोमेटिक यहाँ पर अरेंज हो जाता है अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। होप सो आपको ये समझ आ गया होगा कि बैकग्राउंड में आप कैसे इमेज को सेट कर सकते हैं, ठीक है। ये इमेज थोड़ी छोटी थी, आप इस अपनी बड़ी कोई हॉरिजॉन्टली आप इमेज लेना। ये इमेज जो थी मेरी ये वन रेशो वन की थी, इसलिए वो प्रॉपर एडजस्ट नहीं हुई इस स्क्रीन पर। आप कोई इमेज ले सकते हैं, मैं अभी आपको शो करवाता हूँ एक इमेज प्रॉपर लेकर, ठीक है, वो कैसे आप इसको एडजस्ट करेंगे। ओके, तो गाइस देखो मैंने यहाँ पर एक अपने फोल्डर के अंदर यहाँ पर एक इमेज ले ली है banner two dot J P G. तो यहाँ पर मैं इसका नेम चेंज कर रहा हूँ यहाँ पर इमेज का, ठीक है। तो क्या है banner two dot J P G, check कर लेते हैं एक बार, जे पी जी है, यस। अब चेक करते हैं आउटपुट, देखिए आपको इमेज यहाँ पर ये शो हो रही है प्रॉपर। अब देखो यहाँ पर मैं इसकी कंटेन को हटा दूँ इस टाइप से, देखिए इमेज कुछ इस टाइप आपको शो हो रही है, ठीक है ना। ये यानी कि प्रॉपर सेट नहीं हुई, यानी कि इमेज जो है आपको चेक करवाता हूँ, इमेज कुछ इस टाइप से है, यानी कि यहाँ पर देखो ये राइट साइड में यहाँ पर एक ये लेग आ रही है, यहाँ पर आपको ये शो हो रहा है, यहाँ पर साइड में एक आदमी शो हो रहा है, बट आप जो बैकग्राउंड लगाया है बैकग्राउंड में देखो पूरी शो नहीं हुई, साइड से वो कट चुकी है। तो इस चीज़ को पूरा एडजस्ट करने के लिए कि मेरी इमेज जो है बैकग्राउंड में प्रॉपर एडजस्ट हो जाए, तो उसके लिए हमारे पास प्रॉपर्टी बनी हुई है बैकग्राउंड साइज़ यानी कि कंटेन, ठीक है, तो वो पूरी कंटेन हो जाएगी। देखिए बिल्कुल, देखिए यहाँ पूरी जो इमेज मेरी ओरिजिनल इमेज थी वही इमेज यहाँ पर आपकी आउटपुट में लग गई है, ठीक है। तो इस टाइप से आप एक इमेज को लगा सकते हैं। मेरी वो पहले वन रेशो वन की थी, ये मेरी प्रॉपर एक बैनर की इमेज है। तो इस टाइप से अगर आप इमेज को देंगे आपकी इमेज भी पूरी शो होगी, कोई भी चीज़ कटेगी नहीं। तो ये आपकी मेन जो वैल्यूज़ हैं, सबसे पहले होती है आपकी, आपने विड्थ के अकॉर्डिंग देखिए कि आपकी जो कंटेनर की विड्थ कितनी है, उसकी हाइट दे दीजिए, हाइट देनी है तो ठीक है। उसके बाद हाइट देंगे तभी आपकी शो होगी। और बैकग्राउंड इमेज देनी है, फिर बैकग्राउंड में इमेज को रिपीट नहीं करना तो नो रिपीट लिखिए। बैकग्राउंड की पोजीशन यहाँ पर नीड नहीं है, आप हटा सकती हैं क्योंकि यहाँ पर अभी देखिए पोजीशन की नीड नहीं है, क्योंकि पोजीशन देंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला उसको, ठीक है, दे भी दो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उसको, ठीक है। इस तरह से बैकग्राउंड अटैच में फिक्स किया हुआ है, अपने अकॉर्डिंग आप फिक्स करना है फिक्स कर सकते हैं जैसे आपको रिक्वायरमेंट होगी। और कंटेन आप ज़रूर लगाइए, कंटेन से क्या होगा आपकी जो इमेज है वो प्रॉपर एडजस्ट हो जाएगी। अगर मैं कंटेन की जगह यहाँ पर Cover लगाता हूँ अभी, तो Cover लगाने से क्या हुआ, फिर से वो कटना शुरू हो चुका है, ठीक है। तो कंटेन लगाएंगे, आपकी इमेज प्रॉपर यहाँ पर एडजस्ट हो जाएगी। होप सो आपको ये जो बैकग्राउंड की सीरीज़ है, बैकग्राउंड की हर एक वैल्यू समझ आ गई होगी। जिन्होंने अभी तक प्रीवियस वीडियो को वॉच नहीं किया है, प्रीवियस वीडियो को वॉच कीजिए, आपकी ये बैकग्राउंड सीरीज़ पूरी प्रॉपर आपके Cover हो चुकी है, ठीक है। और जो प्रॉपर्टीज़ आगे रहती होंगी मैं बता दूंगा। अभी जितनी नीड थी, जितनी ज़रूरत है बैकग्राउंड में लगाने के लिए, आपको मैंने बता दी है। एक वेबसाइट में बैकग्राउंड लगाना पड़ता है तो कैसे लगाया जाता है, ऐसे आप लगा सकते हैं, ठीक है। अगर आप मल्टीपल बैकग्राउंड इमेज लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कोमा लगाइए बैकग्राउंड इमेज में, और यहाँ पर भी यूआरएल के अंदर आप इमेज का नाम दे सकते हैं। इमेज का नाम क्या है मेरा, B G dot P N G, ठीक है। तो मेरी B G dot P N G के बैकग्राउंड में आ चुकी है। इसको आपने एडजस्ट करना हो तो ये मेरी लेफ़्ट टॉप पर थी और इसको मैं कर देता हूँ राइट बॉटम पे कर देता हूँ, और इसकी हाइट को मैं बढ़ाकर एक हज़ार पचास कर देता हूँ। तो देखिए मेरे जो बैकग्राउंड में इमेज है वो भी आ जाएगी यहाँ पर, ठीक है, नीचे आ गई है, ओके। तो इस टाइप से आप अपनी मल्टीपल इमेजेस भी आप दे सकते हैं, बट नीड नहीं पड़ती। जब नीड पड़ेगी आपको बता दिया जाएगा, आपको समझा दिया जाएगा। होप सो आपको ये सारी प्रॉपर्टीज़ Cover हो गई होंगी। फिर भी डाउट होगा तो Comment Section में कमेंट करना, हम दोबारा से इसके बारे में डिस्कस कर लेंगे। So that's it for this video, bye bye and take care.